हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics and BSc. इसमें अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो हमारा यूट्यूब चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसमें आज मैं आपके सामने integral equation के अंदर एक टॉपिक लेने वाला हूं, that is Fredholm integral equation, जो कि होमोजीनियस टाइप की है। तो यार उसको हम कैसे यहाँ पे सॉल्व करते हैं और खास करके उसका जो कर्नल है वो डीजनरेट टाइप का है, तो उसको हम यहाँ पे कैसे सॉल्व करते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक और इस पे बेस्ड काफी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में बन जाते हैं जो कि स्टूडेंट बीएससी कर रहे हैं, एमएससी कर रहे हैं या इंजीनियरिंग कर रहे हैं। और यहाँ पे हमारे पास एक जो कंसेप्ट होगा वो आइगन वैल्यू और आइगन फंक्शन का होगा। वैसे मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि अगर कोई भी हमारे पास यहाँ पे सॉल्यूशन यूनिक होता है या ट्रिवियल सॉल्यूशन होता है तो उस वाले केस में आइगन वैल्यू नहीं आती है, ना ही उसके कॉरस्पॉन्डिंग कोई आइगन फंक्शन आता है। पर अगर हमारे पास यहाँ पे नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन एग्जिस्ट करेगा तो उस वाले केस में आइगन वैल्यू भी आएगा और उसके कॉरस्पॉन्डिंग आइगन फंक्शन भी आएगा, जो कि हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सुन स्टार्ट करते हैं। करेंगे सुन Homogeneous Fredholm Integral Equation के बारे में। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर यार ये Fredholm Integral Equation होती क्या है, हमें तो पता ही नहीं है। तो भैया अगर आप पहला वीडियो ये देख रहे हैं तो उससे पहले मैंने तीन से चार वीडियो अपलोड कर दिए हैं, तो यार आप IT पे जाके मेरी प्रीवियस सीरीज देख लीजिए, उसके बाद ये देखेंगे तो बहुत ही अच्छा समझ में आएगा। इसके बाद मैं नेक्स्ट आपके सामने लूंगा वोल्टेरा integral equation को कैसे सॉल्व करते हैं, non homogeneous Fredholm integral equation को कैसे सॉल्व करते हैं, रिजोल्वेंट कर्नल का कंसेप्ट है, बहुत सारी चीजें जो कि हम आगे यहाँ पे आपके सामने डिस्कस करेंगे। खैर मुद्दे पे आता है। इसमें अगर हमारे पास कोई भी Homogeneous Fredholm Integral Equation है जो कि सेकंड काइंड की है और जिसका कर्नल डीजनरेट टाइप का, आप बोलोगे सर डीजनरेट कर्नल होता क्या है? अगर हमारे पास कोई भी के एक्स टी दे रखा है जो कि कर्नल है, अगर उसमें एक्स और टी की टर्म अलग अलग हो जाए, that is it is known as a degenerate kernel. अगर अलग अलग नहीं होती तो वो हमारे पास नॉन सेपरेबल होता है, राइट, है ना। जैसे मैं आपके सामने एग्जांपल देता हूं कि अगर K X T X T type का आ रहा है तो एक्स और टी अलग अलग हो रहा है। इसमें के एक्स टी अगर हमारे पास साइन एक्स प्लस टी आ रहा है तो यार यहां भी हम एक्स और टी की टर्म को अलग कर सकते हैं। आप बोलोगे सर ये क्या बात हुई, कैसे अलग कर सकते हैं? भैया हम अलग अलग कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? अगर हम इसकी बात करें तो सुनिए आएगा sine x cos t plus cos x sine t. तो देखो यहां पे हमारे पास एक्स और टी की टर्म अलग है, यहां पे हमारे पास एक्स और टी की टर्म अलग है ना। पूरा ऐसे अलग अलग नहीं होना चाहिए, है ना। समेशन में ये भी अलग अलग एक्स और टी की टर्म है, ये भी एक्स और टी की टर्म अलग अलग है, मतलब ये डीजनरेट करना है। इसी टाइप से अगर हम बात करें ई की पावर एक्स प्लस टी, तो यार ये आएगा ई की पावर एक्स ई की पावर टी, तो आप देख रहे हो ये भी हमारे पास एक्स और टी की टर्म अलग आ रही है, राइट। तो यार ये हमारे पास डीजन, पर अगर हम इसकी बात करें कि जैसे ई की पावर यहाँ पे दे रखा है एक्स टी, तो यार ये नॉन डीजनरेट हो जाएगा, क्योंकि अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो ई की पावर एक्स और टी को आप अलग अलग नहीं कर सकते, है ना, इन दोनों को अलग अलग नहीं कर सकते। या जैसे मैं आपके सामने बोलूं कि यार साइन एक्स टी के बारे में, तो यार यहाँ पे यहाँ पे आप देखोगे तो एक्स और टी को टर्म को अलग अलग नहीं कर सकते, तो यार ये भी हमारे पास क्या आ जाएगा, नॉन डीजनरेट हो जाएगा, राइट। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे सुन eigen value and eigen function के बारे में।
जब भी हमारे पास इस टाइप की कोई भी homogeneous Fredholm integral equation दे रखी है तो यहाँ पे क्या करेंगे, इस के एक्स टी को हम यहाँ पे जो भी फंक्शन है उसको रखेंगे, फिर एक्स और टी को, एक्स और टी की टर्म को अलग अलग लिखेंगे, देन इसको सॉल्व करेंगे। तो वहां से हमारे पास जब आ, हमारे पास integral equation में सॉल्यूशन ट्रिवियल नहीं हो, मतलब नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन आएगा, तब हमारे पास यहाँ पे उसके करस्पॉन्डिंग आइगन वैल्यू भी आएगा और आइगन फंक्शन भी आएगा। हाँ, अगर हमारे पास यहाँ पे ट्रिवियल सॉल्यूशन एग्जिस्ट करा, क्योंकि देखो y zero is equal to zero दोनों को सेटिस्फाई करता है, है ना, पर उसके अलावा भी अगर हमारे पास कोई दूसरा सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है, है ना, तो यार उस वाले केस में आइगन वैल्यू और आइगन फंक्शन हमारे पास निकलते हैं, है ना। तो यार यही कंसेप्ट मैंने यहाँ बताने की कोशिश करी है कि we know that lambda is equal to zero, then हमारे पास ये हमारे पास क्या आएगा, ट्रिवियल सॉल्यूशन होगा, है ना। तो लैम्बडा हमारे पास यहाँ पे इसकी आइगन वैल्यू नहीं होगी। अगर बाई चांस हमारे पास लैम्बडा जीरो जो कि नॉन जीरो आ रहा है, है ना, तो उसके करस्पॉन्डिंग हमारे पास एक आइगन फंक्शन यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा और नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन यहाँ पे होगा। एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करते हैं तो आपको अच्छा समझ में आएगा। सो एक क्वेश्चन लेते हैं, सुन यहाँ पे y x is equal to lambda zero to one e की power x plus t y t d t, है ना। अगर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करूँ तो यार कैसे करते हैं, सुन बहुत ईजी है इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करना। लैम्बडा जीरो टू वन, सुनिए ई की पावर एक्स प्लस टी, तो बेटा मैं इसको लिख सकता हूँ ई की पावर एक्स ई की power t y t d t, है ना। बेटा ये डी जनरेट है ना, अलग अलग हो रहा है, है ना, यहाँ पे ये होना बहुत जरूरी है। सुन लैम्बडा, यहाँ पे हम क्या करते हैं, ई की पावर एक्स को बाहर निकाल लेते हैं, जीरो टू वन ई की power t y t d t आ जाएगा। और बेटा जो भी हमारे पास यहाँ पे आ रहा है इसको हम कांस्टेंट मान लेंगे। तो सुनिए यार इसको हम यहाँ पे क्या मान लेंगे, सी मान लेंगे। तो अगर मैं इसको सी मान लें तो यार ये लैम्बडा ई की पावर एक्स सी हो जाएगा, जहां पर सी की जो वैल्यू है वो जीरो टू वन ई की power t y t d t आ रहा। पर सुन यहाँ पे हमारे पास वाई एक्स दे रखा और यहाँ पे हमारे पास वाई टी, तो बेटा यहाँ पे जहां पर भी एक्स है वहां पे टी करके यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे। तो यार ये आएगा जीरो टू वन ई की पावर टी और ये आएगा लैम्बडा ई की power t c d t आ जाएगा। Now c is equal to lambda and c common निकाल देंगे, ये आएगा जीरो टू वन ई की power two t d t आ जाएगा। नाउ इसको सॉल्व करेंगे तो सुनिए आएगा लैम्बडा एंड यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन आएगा ई की power two t upon two and zero to one आ जाएगा। तो बेटा ये आएगा सी लैम्बडा सी, तो सुनिए यहाँ पे हम लिमिट रखेंगे तो ये आएगा ई की पावर टू और जीरो रखेंगे तो ये वन आएगा अपॉन टू आ जाएगा। नाउ इसको जब उधर लेके जाएंगे तो सुनिए आएगा सी माइनस लैम्बडा सी और ये आएगा हमारे पास e square minus one upon two is equal to zero. बेटा सी को कॉमन निकालेंगे तो वन माइनस लैम्बडा ये आएगा e square minus one upon two is equal to zero. तो यार या तो ये जीरो होगा या फिर ये जीरो होगा, है ना। अगर हम यहाँ पे इसको जीरो ले, है ना, राइट, अगर हमारे पास यहाँ पे मानते हैं कि हमारे पास जो सॉल्यूशन आ रहा है वो नॉन ट्रिवियल आ रहा है, राइट, तो यार ये आ जाएगा। तो लैम्बडा की जो वैल्यू आएगी ये हमारे पास यहाँ पे कितनी आएगी बेटा, जब इसको वन को उधर लेके जाओगे तो ये आएगा two upon e square minus one. यार ये हमारे पास क्या आएगा, इसकी आइगन वैल्यू आ जाएगी। और इस लैम्बडा को उठा के आप यहाँ रख दीजिए, कहाँ रख दीजिए, यहाँ पे, है ना। तो जैसे इस लैम्बडा की वैल्यू उठा के आप यहाँ रखेंगे है ना। तो यार ये आ जाएगा हमारे पास two upon e square minus one e की पावर एक्स ई। तो सुन ये जो होगा इसके कॉरस्पॉन्डिंग आइगन फंक्शन हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे इसको हम सॉल्व करते हैं, ये इसका प्रोसेस होता है। एक क्वेश्चन देखिए जिससे आपका कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर होगा, जिससे हमारे पास दे रखा y x is equal to lambda zero to one three x minus two t y t d t, और आपसे पूछा जा रहा कि has no eigen value and eigen function, मतलब यहाँ पे कोई भी आइगन वैल्यू और आइगन फंक्शन एग्जिस्ट नहीं करेगा। आपको यहाँ पे क्या करना है, इसको प्रूव करना है, है ना। तो यार इसका मतलब यहाँ पे हमारे पास ट्रिवियल सॉल्यूशन आएगा, आपको ये प्रूव करना है। तो बेटा हम क्या करेंगे, ये थ्री एक्स माइनस टू को बाहर निकाल दीजिए, लेमड़ा तो है ही है, इसमें आएगा zero to one t y t d t हो जाएगा। बेटा इसको सी मान लीजिए, तो ये आएगा हमारे पास y x three x minus two into lambda, बेटा ये सी हो जाएगा। तो इसका मतलब सी की वैल्यू हमने यहाँ पे क्या ली है, तो सी हमने क्या एज्यूम किया बेटा जीरो टू वन, ये आएगा t y t d t. बेटा वाई एक्स ये है तो वाई टी की वैल्यू क्या होगी, जहां पर भी एक्स और टी रख देंगे ना, तो सी की वैल्यू आएगी जीरो टू वन टी, बेटा यहाँ पे ये आएगा three t minus two lambda c d t हो जाएगा, है ना। तो बेटा इस लेमड़ा सी को बाहर निकाल दीजिए, है ना, लेमड़ा सी बाहर आ गया, बेटा इस टी को मल्टीप्लाई कर दो तो ये आएगा थ्री टी स्क्वायर माइनस का two t into d t हो जाएगा। तो जब भी ऐसा आएगा तो लेमड़ा सी आएगा। सुन यहाँ पे हम जब सॉल्व करेंगे तो इसका इंटीग्रेशन होगा टी क्यूब बाई थ्री, तो बेटा ये टी क्यूब आएगा, इसका आएगा टी स्क्वायर बाई टू, तो ये टी स्क्वायर आएगा जीरो टू वन। बेटा जब आप लिमिट पुट करेंगे तो लेमड़ा सी, बेटा यहाँ वन रखेंगे तो जीरो आएगा, वन माइनस वन जीरो हो रहा है और जीरो पे भी जीरो हो रहा है, राइट। इसमें यहाँ पे c is equal to zero आ रहा है, इसमें यहाँ पे लेमड़ा की वैल्यू नहीं आ रही है ना। तो यार जब भी ऐसा केस बनता है कि यार आपके पास लेमड़ा की वैल्यू नहीं आती है, तो उस वाले केस में यहाँ पे इसका जो सॉल्यूशन होगा वो क्या होगा भैया, ट्रिवियल सॉल्यूशन होगा। क्योंकि जैसे आप सी की वैल्यू जीरो रखोगे तो यार y zero is equal to zero हमारे पास क्या आ जाएगा, ट्रिवियल सॉल्यूशन हो जाएगा। और ट्रिवियल सॉल्यूशन आएगा उस वाले केस में ना तो इसका आइगन वैल्यू एग्जिस्ट करता है, नहीं इसका आइगन फंक्शन आता है, राइट। तो यार ये आपको समझने की आवश्यकता है। आगे बढ़ते हैं, सुन एक और क्वेश्चन को समझते हैं यहाँ पे। Show that y x is equal to lambda zero to one root x t minus root t x y t d t, and आपसे पूछा जा रहा कि there does not exist a real eigen value, मतलब आपसे पूछा जा रहा है कि यहाँ पे जो आइगन वैल्यू होगी वो रियल एग्जिस्ट नहीं करेगी। तो यार क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, जब भी ऐसा प्रश्न आता है तो यार y x is equal to lambda, बेटा यहाँ पे रूट एक्स बाहर निकाल लेता हूं, तो ये आएगा zero to one t y t d t आएगा, एंड सुनिए यहाँ पे इसको अंदर लेंगे तो यार ये आएगा हमारे पास लेमड़ा माइनस ही है, और यहां से हम एक्स को बाहर निकाल लेते हैं तो ये आएगा zero to one root t y t d t आएगा। भैया कुछ नहीं करा यार, इसको आप अंदर मल्टीप्लाई करो, देखो जब जैसे आप इसको अंदर लोगे ना जीरो टू वन, ये आएगा root x t y t d t आएगा, है ना। इसी टाइप से माइनस का लेमड़ा है ना डी टी आएगा, माइनस का लेमड़ा आएगा यहाँ पे, है ना, और ये आ रहा है हमारे पास जीरो टू वन है ना root t x y t d t, है ना। फिर मैंने क्या करा यहाँ पे, वही जो हमारे पास एक्स की टर्म थी उसको बाहर निकाल के ऐसे लिख दिया, क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, हम क्या करते हैं नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे ये आ जाएगा हमारे पास y x लेमड़ा रूट एक्स, बेटा इसको हम सी वन मान लेंगे, एंड माइनस लेमड़ा एक्स, भैया इसको हम यहाँ पे क्या ले लेंगे, सी टू ले लेंगे। इसको मैंने सी वन ले लिया, उसको मैंने यहाँ पे क्या ले लिया भैया, सी टू ले लिया। अब देखते हैं हम सी वन सी टू की वैल्यू निकालते हैं। तो बेटा सी वन की जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास ये क्या है भैया, zero to one T Y T D T आ रहा है, है ना। इस टाइप से अगर हम बात करें यहाँ पे सी टू के बारे में, तो भैया सी टू हमारे पास क्या आ रहा है बेटा, ये आ रहा है हमारे पास zero to one root T Y T D T, clear है भैया, ये आ रहा है। और चूंकि हमारे पास वाई ये रह गया तो बेटा जहां पर भी एक्स है वहां पे टी रख देंगे और यहाँ पे पुट कर देंगे। तो सी वन की जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी भैया, zero to one T into बेटा ये आएगा लैम्बडा, यहाँ पे हमारे पास इसकी आएगी root T C one minus lambda T C two D T आ जाएगा भैया, समझ रहे हो ना। इसको अंदर ले लेंगे तो यार ये आएगा सी वन, नाउ ये आएगा zero to one lambda C one, बेटा यहाँ पे टी की पावर थ्री बाई टू आ रहा है ना भाई, रूट टी से टी मल्टीप्लाई हो रहा है, माइनस बेटा ये आएगा lambda C two T square आएगा इंटू डी टी आ जाएगा। बेटा इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये आएगा सी वन, यहाँ पे टी पावर थ्री बाई टू है तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ये आएगा लैम्बडा सी वन, ये आएगा T power five by two upon five by two, भाई एक पावर ऐड हो जाएगी, माइनस ये आएगा lambda C two T cube by three आ जाएगा एंड लिमिट लगा देंगे यहाँ पे जीरो टू वन। बेटा जब वन रखेंगे तो यार यहाँ पे मैं चलो इसको सॉल्व कर रहा हूँ सी वन को, है ना, तो सी वन को हम सॉल्व करेंगे तो बेटा ये आएगा C one is equal to, यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू रखेंगे तो लैम्बडा सी वन, बेटा जहां पर भी टी है वहां वन रखेंगे तो ये टू बाई फाइव हो जाएगा। क्या आ जाएगा भैया, टू बाई फाइव है, उल्टा हो जाएगा ना, फाइव बाई टू है तो टू बाई फाइव हो जाएगा। और यहाँ पे रखेंगे वैल्यू टी की जगह वन, तो बेटा ये आएगा माइनस का lambda C two upon three हो जाएगा, और जीरो पे तो जीरो हो रहा भैया, मतलब नहीं बनता है ना। इसमें ये जो टर्म है लैम्बडा सी वन, इसको उधर ले लो, है ना। तो बेटा यहाँ से क्या करेंगे हम सी वन कॉमन निकालेंगे तो वन माइनस लैम्बडा ये होगा टू बाई फाइव, है ना, एंड ये इधर आएगा तो सुनिए आएगा plus lambda C two by three is equal to zero आ जाएगा। तो आप देख रहे हो सी वन सी टू में हमारे पास एक इक्वेशन ये मिल गया। अब सुन इसको पकड़ते हैं, है ना, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं यहाँ पे। तो सुन यहाँ से हमारे पास C two is equal to क्या आ रहा है बेटा, ये आएगा जीरो टू वन एंड यहाँ से हमारे पास रूट टी आ रहा है, और बेटा ये जो वैल्यू आ रही है कितना आएगा वाई टी, तो ये आएगा lambda and root T C one minus lambda, ये आएगा T C two into D T हो जाएगा। नाउ बेटा इसको अंदर ले लीजिए तो ये आएगा सी टू एंड यहाँ से जब आप सॉल्व करेंगे तो मैं लेमड़ा सी वन हो जाएगा यहाँ पे zero to one lambda C one and ये रूट टी और रूट टी हमारे पास टी हो जाएगा, है ना, एंड माइनस का सुनिए अंदर गया तो ये आएगा लेमड़ा सी टू और ये आएगा टी की power three by two into D T आ जाएगा। भैया समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है ना, इस तरह से हम इसको यहाँ पे करेंगे। नाउ इसका जब इंटीग्रेशन करेंगे तो बेटा ये आएगा लेमड़ा सी वन और ये इसकी वैल्यू आएगी T square by two minus lambda C two, बेटा ये आएगा T power five by two upon five by two and limit यहाँ पे हमारे पास आएगी जीरो टू वन आएगी।
Now C to बेटा वन रखेंगे तो ये हमारे पास आएगा lambda C one upon two, और यहाँ पे वन रखेंगे तो बेटा ये टू ऊपर चला जाएगा तो माइनस का two lambda C two upon five, zero पे जीरो हो रहा, मतलब ही नहीं है ना। अब सुन इसकी इक्वेशन भी यहाँ बना दो तो बेटा यहाँ पे क्या आएगा, लेमड़ा सी वन जो दिख रहा है आपके पास है ना, lambda C one by two, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ lambda C one by two, है ना। एंड सुन चूंकि ये इधर है तो मैं इसको उधर लेके जाता हूँ, है ना, तो बेटा ये भी माइनस का हो जाएगा, है ना। तो सुनिए आएगा माइनस का, यहाँ पे हमारे पास क्या आ रहा है, सी टू कॉमन आ रहा है, है ना। तो यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी ये आएगी two lambda by five and plus one into C two is equal to zero. अब चूंकि सी वन सी टू में एक हमारे पास होमोजीनियस इक्वेशन मिल गई, और होमोजीनियस इक्वेशन के अंदर नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन तब ही एग्जिस्ट करता है जब इसका कोफिशिएंट मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट जीरो हो जाए। याद है ना, अगर आपने मैट्रिक्स पढ़ा होगा तो मैट्रिक्स में अगर हमारे पास कोई भी इक्वेशन, ध्यान दीजिएगा, जब भी हमारे पास मैट्रिक्स अगर जिसमें आपसे बोलूँ कि x A x plus B y is equal to zero and C x plus D y is equal to zero, अगर हमारे पास कोई भी इक्वेशन है, इसका सॉल्यूशन तब ही एग्जिस्ट करेगा जब ये जो मैट्रिक्स है इसका डिटर्मिनेंट हमारे पास क्या आ जाए भैया A D minus B C zero होगा, तभी हमारे पास यहाँ पे नॉन जीरो सॉल्यूशन होगा। अगर इसकी वैल्यू नॉन जीरो हो जाती तब इसका जो आंसर आएगा वो जीरो सॉल्यूशन होगा, और जीरो सॉल्यूशन मतलब C one and C two की वैल्यू जीरो और C one and C two zero हो गया तो यार यहां तो हमारे पास ट्रिवियल सॉल्यूशन आएगा, जबकि हमें यहाँ पे क्या चाहिए भैया, नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन चाहिए, तभी हमें यहाँ पे आइगन वैल्यू है ना आइगन फंक्शन मिलेगा, ये समझने की जरूरत है। तो सुन यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके कोफिशिएंट मैट्रिक्स को निकालेंगे और कोफिशिएंट मैट्रिक्स हम देखेंगे कि यार इसका डिटर्मिनेंट हमारे पास क्या हो रहा है, राइट। तो सुन यहाँ पे सी वन सी टू की बात करेंगे तो वन माइनस ये आएगा two lambda by five and सुन यहाँ पे इसका कोफिशिएंट आ रहा है लेमड़ा बाय थ्री। सुन यहाँ बात करेंगे तो ये आएगा लेमड़ा बाय टू एंड सुन माइनस का two lambda by five plus one and then इसका आप करेंगे सुन जब इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो बेटा ये आ रहा माइनस का two lambda by five into ये मल्टीप्लाई होगा तो चूंकि माइनस आएगा यहाँ पे तो माइनस को यहाँ ले लेता हूँ और मैं इसको लिख देता हूँ one minus one plus two lambda by five है ना, बेटा वन आगे लिख दिया, ये लिख दिया माइनस का, सुन इसको करेंगे तो ये आएगा lambda square by six is equal to zero, है ना। चूंकि हमें यहाँ पे जीरो रख के लेमड़ा की वैल्यू निकालेंगे, भाई लेमड़ा की किस वैल्यू के लिए जीरो रहा वो उसकी आइगन वैल्यू हो जाएगी, है ना। सॉल्व करते हैं, सुनिए a minus b into a plus b, तो a square minus b square आएगा, तो वन माइनस ये आएगा four lambda square upon twenty five, है ना, एंड सुन माइनस का lambda square by six is equal to zero हो जाएगा। बेटा माइनस अंदर ले लो तो ये आएगा हमारे पास four lambda square upon twenty five, है ना, and minus lambda square by six, और बेटा ये माइनस वन है इसको मैं उधर ले लेता हूँ, क्लियर है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। सुनिए यहाँ पे इसका जब एलसीएम लेंगे तो 150 आएगा, तो छः और छः चौके चौबीस, तो ये आएगा 24 लेमड़ा स्क्वायर, और सुन जब इसकी बात करेंगे 25 लेमड़ा स्क्वायर आएगा इज इक्वल टू वन, और सुन इस 150 को उधर लेके जाइए तो हमारे पास यहाँ पे जो वैल्यू आएगी, ध्यान दीजिएगा मैं थोड़ा सा जगह नहीं मिल रहा है तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, सुन मैं यहाँ लिख लेता हूँ। तो जब इसको सॉल्व करेंगे हमारे पास तो सुन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी माइनस का लेमड़ा स्क्वायर, नीचे आएगा 150 Is equal to one आ रहा है, तो सुन माइनस का lambda square is equal to one fifty आ रहा है यहाँ पे, तो lambda square is equal to minus का वन फिफ्टी, तो सुन lambda is equal to plus minus यहाँ पे आएगा अंडर रूट ऑफ माइनस का 150 और विच इज इमेजिनरी. अगर इसकी बात करें तो सुन root 150 plus minus iota आ जाएगा, है ना। अगर हम यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करें तो लेमड़ा की जो वैल्यू आएगी वो आएगी plus minus root 150 iota आ जाएगा यहाँ पे, है ना, प्लस माइनस आयोटा आएगा एंड विच इज इमेजिनरी, है ना। तो सुन यहाँ पे हमारे पास जो आइगन वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, रियल नहीं आएगी, इमेजिनरी आएगी, है ना। और इसके करस्पॉन्डिंग जो आइगन फंक्शन आएगा वो भी हमारे पास इमेजिनरी आएगा, रियल नहीं आएगा, राइट। तो इससे हम बहुत ईजिली यहाँ पे इसको प्रूव कर सकते हैं। सो सुनिए यार, ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए उसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। ऐसे और भी अगर आप वीडियोस देखना चाह रहे हैं, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आपको यहां जाके मिल जाएगी। इस मैंने अभी ग्रुप थ्योरी पे एक वन शॉट सीरीज स्टार्ट करी जहां पर मैं टॉपिक वाइज एक एक कंसेप्ट को एक्सप्लेन कर रहा हूं। अगर आप IIT JAM, CSIR NET, GATE या किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो सीरीज आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जाके आप देख सकते हो, यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसमें ये जो बुक है ये iit jam exam के लिए या फिर CSIR NET और GATE की तैयारी कर रहे हो तो उसके फाउंडेशन के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। इसका जो Buy Link है वो आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से आप बाय कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.